हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे ये मसालेदार रसे वाली अरबी की सब्ज़ी। अरबी की सब्ज़ी बहुत तरह से बनाई जाती है। आज हम जिस तरह से ये अरबी बनाएँगे, अगर आपने एक बार बना ली तो आपका बार बार बनाने का मन करेगा। एकदम सिंपल मसालों से हम ये टेस्टी अरबी की सब्ज़ी बनाएँगे और वो भी बस कुछ ही मिनट्स में। तो सबसे पहले इसके लिए मैंने यहाँ पे करीब 500 ग्राम अरबी ली है, जिसको मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। इस अरबी को छील कर और काट कर भी बनाया जा सकता है, लेकिन अरबी को अगर हम कच्चा काटते हैं तो हाथों में प्रॉब्लम होती है, इसलिए मैं इसको बॉईल कर रही हूँ। तो उसके लिए मैं इसको कुकर में डाल के अब इसमें पानी डालूँगी। तो यहाँ पे मैंने पानी लिया है डेढ़ ग्लास। तो अगर आपके पास 500 ग्राम अरबी है तो डेढ़ ग्लास के करीब पानी डाल दें। इतना ही डालें कि अरबी अच्छे से उसमें डूब जाए। अब ढक्कन लगा के इसको हम हाई फ्लेम पर दो सीटी आने तक पकाएँगे। अरबी को बॉईल करके बनाने से काम बहुत ही ईजी और सिंपल हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसको हाई फ्लेम पर दो सीटी लगा ली है और आप देख सकते हैं इसका जो छिलका है वो बहुत ही ईजिली निकल रहा है। तो अब यहाँ पे अरबी के सारे छिलके निकाल लेते हैं। यहाँ पे मैंने अच्छी तरह छील लिया है और अब इसके करेंगे स्लाइसेस। तो गोल स्लाइसेस में कट करें। स्लाइसेस को थोड़ा थिक रखें इस तरह से, क्योंकि ये ऑलरेडी बॉइल्ड है और बॉइल्ड अरबी जो है वो ग्रेवी वाली सब्ज़ी में थोड़ा सा घुल जाती है। तो यहाँ पे अगर आप मोटे स्लाइसेस रखेंगे तो अच्छा रहेगा। अब हम इसे फ्राई करेंगे। थोड़ा सा तेल एक पैन में डालेंगे गरम करके और इसमें हम ये अरबी को डाल के और थोड़ा सा फ्राई करेंगे। टर्न करते हुए इसको हल्का गोल्डन फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। फ्राई करने से एक तो जो अरबी है वो घुलती नहीं है और दूसरा उसका टेस्ट भी बहुत बढ़िया हो जाता है। तो ये मैंने अरबी सारी फ्राई कर ली है। अब एक कढ़ाई में सरसों का तेल डाल के उसको धुआँ आने तक गर्म करेंगे। फिर इसमें डालेंगे आधी चम्मच अजवाइन और इसी के साथ आधी चम्मच राई डालेंगे। इसमें अब डालेंगे थोड़ी सी हींग। तो एक चुटकी हींग डाल रही हूँ मैं। अब ये राई क्रैकल हो गई है और हींग और अजवाइन की बहुत ही बढ़िया सी खुशबू भी आ रही है। अब बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च डाल देंगे। इसे भी हल्के चलाते हुए धीमी आंच पे फ्राई कर लेंगे। जब अदरक और हरी मिर्च थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब हम इस पर प्याज डालेंगे। बारीक कटी हुई प्याज है, एक बड़ी प्याज है ये, इसको डाल देते हैं। तो यहाँ पे हम ग्रेवी को बहुत अलग तरह से बना रहे हैं। अरबी की जो ग्रेवी होती है वो काफ़ी गाढ़ी हो जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पे प्याज को ग्राइंड नहीं किया है और प्याज को कट करके डाला है। इसे भी धीमी आंच पे सुनहरा भून लेंगे। प्याज को सुनहरा भूनने से उसमें फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर मैंने रफली चॉप्ड लिए हैं, थोड़े छोटे पीसेस में कट कर लें और उसको भी प्याज के साथ भून लेंगे। तो यहाँ पे हम सब्ज़ी को बहुत ही सिंपल तरीके से बना रहे हैं ताकि आप आसानी से इसको बना सकें। तो हमने प्याज टमाटर को ग्राइंड भी नहीं किया है। नमक डाल देते हैं इसमें। अब मसालों में मैं यहाँ पे ले रही हूँ हल्दी पाउडर, इसी के साथ धनिया पाउडर लेंगे, दो चम्मच डालें। सब्ज़ी को चटपटा बनाने के लिए यहाँ पे मैं थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ। इसी के साथ हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च है तो इससे बहुत बढ़िया कलर आता है ग्रेवी में। मसालों को प्याज टमाटर के साथ भून लें। अगर आप पहले टमाटर को भून के फिर मसाले डालेंगे तो सब्ज़ी की ग्रेवी में कलर इतना अच्छा नहीं आएगा। टमाटर को हमेशा मसालों के साथ ही भूनें, उससे बढ़िया कलर बना रहता है टमाटर का। बस एक मिनट तक इसको चलाएंगे।
अब मसालों का जो है थोड़ा कच्चापन निकल गया है, आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा ऑयल भी छूट रहा है साइड से। टमाटर अच्छे से मैश अभी नहीं हुए हैं तो उसको गलाने के लिए हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, आधी कटोरी पानी डाल के। और अब हम इस टमाटर को गलाने के लिए थोड़ी देर के लिए ढक के रखेंगे। ढकने से ये टमाटर फटाफट से गल भी जाएगा और मसाला भी बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ढक के रखा है दो तीन मिनट के लिए। और ये मसाला देखिए तैयार हो गया है, इसका ऑयल छूट रहा है, कलर भी बहुत ही बढ़िया सा आया है और ये एकदम थिक हो गया है। अगर फिर भी आपको लगे टमाटर अच्छे से नहीं गले हैं तो हल्के से स्पैचुला से इस तरह से मैश कर लें, इससे मसाला जो है वो बिल्कुल स्मूथ हो जाएगा। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और मसाले को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। मसाले को इसी तरह से छोड़ दें, जब वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए तो इसमें दही डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी दही लिया है, ये घर का जमा हुआ दही है, ये बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं है। अगर आपको लगे दही खट्टा है तो फिर आप टमाटर कम लें। मैंने यहाँ पे बिल्कुल फ्रेश जमा हुआ दही लिया है जो बिल्कुल भी खट्टा नहीं है, इसलिए यहाँ पे मैंने आधी कटोरी डाल दिया है। अब इसको अच्छी तरह से एक मिक्स दे देते हैं। जब तक ये अच्छी तरह मिक्स ना हो जाए तब तक आप गैस का फ्लेम ऑन ना करें। इससे जो दही है वो फटेगा नहीं और जो ग्रेवी है वो बिल्कुल स्मूथ बनेगी। यहाँ पे जब ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तब हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। तो दही को जल्दी जल्दी स्पैचुला को चलाते हुए आप अच्छी तरह से मसाले के साथ मिक्स कर लें। ये एक बिल्कुल स्मूथ मिक्सचर बनके तैयार हो गया है। इस स्टेज पर हम इसको लगातार चलाएंगे और गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। गैस ऑन करने के बाद भी आप इसको लगातार चलाते रहें। तो जल्दी जल्दी इसको स्पैचुला से चलाना है ताकि दही जो है वो फटे नहीं। अब इसमें हल्का हल्का बॉयल आने लग गया है, आप देख सकते हैं। और ये स्मूथ बिल्कुल मिक्सचर बना है, दही बिल्कुल फटा नहीं है। अगर आप इन टिप्स का ध्यान रखेंगे तो आपकी ग्रेवी बिल्कुल स्मूथ और क्रीमी बनेगी। अब इसमें बॉयल आ गया है अच्छी तरह से। तो हम स्पेशल फ्लेवर के लिए यहाँ पे कुछ मसाले और ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और इसी के साथ कसूरी मेथी। तो ये मैंने कसूरी मेथी को भून कर और क्रश कर लिया है। ये तीनों मसाले ग्रेवी को बहुत ही स्पेशल बनाते हैं और आपकी सब्ज़ी बहुत ही बढ़िया बनने वाली है। इसीलिए हमने ये मसाले लास्ट में डाले हैं और बाकी मसालों के साथ इनको नहीं डाला है ताकि जो इनका फ्लेवर है वो एकदम स्ट्रॉन्ग आए सब्ज़ी में। इस ग्रेवी में अच्छे से बॉईल आ गया है। अब हम इसमें डाल देते हैं जो अरबी हमने फ्राई करके रखी थी। इस स्टेज पर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो अभी मैं इसमें अरबी मिला के और अच्छे से मिक्स करके और इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं अभी ये सब्ज़ी जो है काफ़ी गाढ़ी है। तो मैंने यहाँ पे आधी कटोरी पानी और डाल दिया है और ये ग्रेवी अब थोड़ी सी पतली हो गई है क्योंकि थोड़ी देर अभी हमें इसको पकाना है ताकि अरबी मसालों के साथ अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाए। उसके लिए अब हम इसको ढक के रखेंगे। बस दो मिनट के लिए इसको फिर से ढक के रखेंगे। हमने ऑलरेडी बॉइल्ड अरबी यूज़ की है तो ज़्यादा देर इसको नहीं पकाना है। अब देखिए बहुत बढ़िया सा कलर आ रहा है ग्रेवी का, ऑयल भी किनारों से छूट गया है और ये सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा थिकी रख रही हूँ।
अरबी की ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी ही अच्छी लगती है। अब हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और बस ये सब्ज़ी बढ़िया सी गर्मा गर्म तैयार है सर्व करने के लिए। आप इसे चपाती के साथ सर्व करें या फिर चावल के साथ, दोनों के साथ ही ये बहुत बढ़िया लगती है। तो फ्रेंड्स, ट्राई करें इस टेस्टी अरबी मसाला की रेसिपी को। ऐसी ही स्वादिष्ट रेसिपीज़ और देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक देखते रहें Swadya Rasoi, जहाँ है स्वाद भी और सेहत भी।